नमस्कार, मैं दीपाली आप सभी का स्वागत दीपाली एस्ट्रो में करती हूँ और देखते हैं आज का दिन यानी कि 7 जून 2023 कैसा जाने वाला है। तो चलिए शुरुआत करते हैं मेष राशि वालों के साथ। मेष राशि वालों, अगर आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन सोच के समझ के महत्वपूर्ण दृष्टिकोण को अपना कर कोई महत्वपूर्ण निर्णय लेने का है। जल्दबाजी में ऐसा कोई भी निर्णय नहीं लीजिए जिसकी वजह से लेटर ऑन आपको पछतावा करना पड़े या फिर उसमें कोई फाइनेंशियल लॉस इंडिकेटिव हो। सोच समझ कर आगे बढ़ने की ज़रूरत है। स्वास्थ्य संबंधी चिंताएं दूर होंगी, मन शांत होगा, विचारधाराएं प्रबल होंगी, लेकिन आज के दिन आपको सोच के समझ के ठहराव के साथ आगे बढ़ने की ज़रूरत है। बात करते हैं वृषभ राशि वालों के लिए। वृषभ राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपको किसी न किसी मनोव्यथा या कोई मनोदशा के साथ कहीं ना कहीं एक जो सिचुएशन आपके जीवन में चल रही है उसको लेकर टेंशन में डाल सकता है। तो अगर आपके जीवन में पिछले कुछ दिनों से कोई ऐसी बीमारी या कोई ऐसी टेंशन या कोई ऐसी चिंता चल रही है जिसने आपको कहीं ना कहीं परेशान करके रखा है, आप स्ट्रेस्ड आउट हैं, तो वो सारा दिन आज का आपका ले सकती है। लेकिन उसी परेशानी के साथ उसका सोल्यूशन भी जुड़ा हुआ है। कहने का मतलब यह है कि आज के दिन को प्रोडक्टिव बनाने के लिए, उस परेशानी से निकलने के लिए दूसरा पर्सपेक्टिव लेकर आएं और उसके समाधान को देखें, जिसका सोल्यूशन या तो आपसे ओरिजिन पॉइंट उसका होता है या फिर आपसे ही उसका समाधान होने की परिस्थिति बन रही है। बात करते हैं मिथुन राशि वालों के लिए। मिथुन राशि वालों, आज के दिन सामान्यतः परिस्थिति जाएगी, कुछ खास उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिलेगा। माता पिता के स्वास्थ्य के प्रति चिंतित रहने की ज़रूरत है क्योंकि अचानक से कुछ ना कुछ छोटी मोटी दिक्कत आ सकती है। साथ ही साथ लंबे समय से चल रहा कोई पारिवारिक तनाव साझा होता हुआ नजर आएगा। अगर आपने कहीं से ऋण लिया हुआ है तो उसके रीपेमेंट की कैपेसिटी जनरेट होगी, यानी कि आपकी इनकम में भी इजाफा होने की परिस्थिति बनेगी, या लॉन्गर टर्म में आपको कहीं ना कहीं से कोई सिचुएशन या इंफॉर्मेशन पूर्णता या कंप्लीटनेस लेकर आपके जीवन में आ सकती है। बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए। सिचुएशंस कर्क राशि वालों आपके लिए बिल्कुल ठीक हैं, कहीं से कोई भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, खास तौर पे करियर वाइज या फाइनेंशियली। लेकिन एक चीज़ की आज के दिन ज़रूरत है ध्यान देने की, वो ये कि जितनी मेहनत आप करते हैं और जिस तरह का फाइनेंशियल रिजल्ट आपको मिलता है उसको ऊपर बैलेंस करने के लिए या समतल लाने के लिए जो एफर्ट चाहिए वो भी आज के दिन आपके उस, उसकी तरफ शुरुआत हो जानी चाहिए। आपके द्वारा लिया गया कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय या डिसीजन आज के दिन फाइनेंशियल स्टेबिलिटी को और बढ़ा सकता है और आपके लिए पारिवारिक सुरक्षा भी लेकर आ सकता है। साथ ही साथ आज के दिन जो लोग प्रीमाइसेस या घर चेंज करने की सोच रहे हैं उनके लिए आज का दिन सबसे ज़्यादा प्रभावशाली माना जा सकता है।
बात करते हैं सिंह राशि वालों के लिए। निवेश पॉइंट ऑफ व्यू से सिंह राशि वालों, आज के दिन आपको अपनी परिस्थिति को और मजबूत करने की ज़रूरत है। मन को शांत रखें, पॉजिटिविटी को एम्ब्रेस करें, आगे बढ़ते चलें, आपको सब तरफ से अपने लिए शुभता या शुभ परिस्थिति देखने को मिलेगी। माता पिता के स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सा संवेदनशील रहने की ज़रूरत है। माता या माता तुल्य किसी सदस्य के स्वास्थ्य को लेकर आज के दिन आपको ज़्यादा तकलीफ हो सकती है, इसलिए डॉक्टरी निरीक्षण या परीक्षण समय से कराने की आपको सजेशन दी जाती है। साथ ही साथ कार्य क्षेत्र में परिस्थितियां अनुकूल रहेंगी। आपके द्वारा किए गए कोई भी एफर्ट्स आज के दिन रिकॉग्नाइज होते हुए देखे जाएंगे। बात करते हैं कन्या राशि वालों के लिए। परिस्थितियां अनुकूल रहेंगी, थोड़ा सा चिंतित रहेंगे अपने आप में, किसी मनोव्यथा में, किसी मनोदशा के, आ, किसी एक सिचुएशन में एंग्रॉस्ड आज के दिन रहेंगे। हो सकता है on and off mood swings आपको देखने को मिले, आपका मन अशांत रहे, लेकिन ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो सिचुएशंस इतनी नेगेटिव नहीं हैं जितनी वो दिख रही हैं। आज के दिन आज आपको संतुलित आहार और संतुलित व्यवहार करने की हिदायत दी जाती है। बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। तुला राशि वालों, आज के दिन की मैं बात करूं तो मन को शांत रखने के लिए आज के दिन आप कार्य क्षेत्र से थोड़ा सा विराम या विश्राम कर सकते हैं। आज के दिन थोड़ा सा विराम लगाइए, अपने आप के लिए थोड़ा सा टाइम निकालिए, विश्राम करिए, ताकि आप अपने आप को आगे आने वाले चैलेंजेस के प्रति रेजुविनेट कर पाएँ। थोड़ा सा ब्रेक लेने में, दिमाग को फिर से चैनलाइज करने में, फिर से एनर्जाइज होने में कोई भी बुराई नहीं है। लेकिन अगर आप चाहेंगे कि सारी चीज़ें एक ही दिन में आज के दिन शुरू हो पाएँ तो उसमें कुछ ना कुछ छूट जाएगा। साथ ही साथ आज के दिन परिवार की स्थिति समानता रहेगी, परिवार में शांति बनी रहेगी। हालांकि छोटी-मोटी बहस आप ही की किसी व्यक्ति विशेष से यानी कि पारिवारिक सदस्य से हो सकती है, तो सोच समझकर चलने की ज़रूरत है। बात करते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए। वृश्चिक राशि वालों, आपके आज के दिन की मैं बात करूं तो आज का दिन आपके लिए पूर्णतः स्थिर एक सिचुएशन बना सकता है, खासतौर पे करियर पॉइंट ऑफ व्यू से। लेकिन आपके द्वारा दी गई या कोई सजेशन किसी व्यक्ति विशेष को या किसी व्यक्ति विशेष के द्वारा दिया गया आपको सजेशन आज के दिन आपका परिस्थिति को डिटरमाइन करेगा। कहने का मतलब ये है कि अगर आपके पास कोई बेहतर ऑप्शन आ रहा है, चाहे जॉब चेंज का हो, सोच के समझ के निर्णय लेना है जो आपके फ्यूचर को आज के दिन डिटरमाइन कर सके, यानी कि आगे की परिस्थिति को देखकर, सोचकर, परख कर ही आज के दिन आपको निर्णय लेना है। कुछ ऐसे निर्णय जो निवेश से संबंधित हो सकते हैं, प्रॉपर्टी खरीद फरोख्त से रिलेटेड हो सकते हैं, प्रीमाइसेस या होम चेंज करने को लेकर हो सकते हैं, रिलोकेशन को लेकर हो सकते हैं, अब्रॉड सेटलमेंट को लेकर हो सकते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि कोई भी अगर आप डिसीजन लें तो उसका इम्पैक्ट फ्यूचर में क्या होगा उसको भी ध्यान में रखकर चलें। बात करते हैं धनु राशि वालों के लिए। आपका दिन सामान्यतः जाएगा, संतान पक्ष की तरफ से पॉजिटिविटी बनी रहेगी।
हालांकि आप कहीं ना कहीं देखा जाए तो परेशान रहेंगे इस बात को लेकर कि कार्य क्षेत्र में आपके ऊपर काम का बोझ आज के दिन ज़्यादा हो सकता है। सेकेंड हाफ के दौरान आप स्ट्रेस्ड आउट हो सकते हैं, मन आपका अशांत हो सकता है। कुछ ना कुछ आपके अवचेतन मन में, सबकॉन्शियस माइंड में कोई परिस्थितियां जो आप अपने लिए देखना चाहते हैं, कुछ क्रिएट करना चाहते हैं, कुछ बनाना चाहते हैं, कुछ अपने शेड्यूल में चेंज करना चाहते हैं, वो उलझन आपको परेशान कर सकती है। लेकिन उसमें इतना परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपने जो उसका बैकग्राउंड वर्क है वो ऑलरेडी करके रखा हुआ है। तो कहने का मतलब ये है कि परिस्थितियां चाहे जितनी भी विषम हो, लेकिन अगर आपने उसकी स्ट्रैटेजी या उसका ब्लूप्रिंट अपने दिमाग में बना लिया है, अंकित कर लिया है, तो फिर आपको चिंतित होने की ज़रूरत नहीं है। आज के दिन टैक्टफुली बिताने के लिए आपको स्ट्रैटेजीज को इस्तेमाल में लाना पड़ेगा। बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। आज के दिन आपका मन उदास रह सकता है, खासतौर पे फर्स्ट हाफ के दौरान। विदाउट एनी रीजन और राइम आज के दिन आपको परेशानी घेर सकती है। कार्य क्षेत्र में भी कुछ कम्युनिकेशन गैप होने की वजह से किसी व्यक्ति विशेष के साथ कोई कॉन्फ्लिक्टिंग सिनेरियो अराइज हो सकता है, लेकिन आज के दिन सोच समझ के शब्दों का प्रयोग करना उतना ही ज़रूरी है जितना कि आज के दिन आपको अपने स्वास्थ्य के प्रति चिंतित रहने की आवश्यकता है। चीज़ों को नकारात्मक सिचुएशन तक ना जाने दें, मन को शांत रखते हुए प्रॉपरली आज के दिन अपने दिन को अलाइन करें। साथ ही साथ आज के दिन चॉइसेस या ऑप्शंस जो आपके सामने आ रहे हैं उन विकल्पों का ध्यान रखकर सोच समझकर आपको आज के दिन आगे बढ़ने की ज़रूरत है, चाहे कार्य क्षेत्र में विकल्प हों या आपकी फैमिली लाइफ या पर्सनल लाइफ में। बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए। सामान्यतः रहेंगी परिस्थिति कुंभ राशि वालों, कोई उतार चढ़ाव देखने को नहीं मिलेगा। आज के दिन जैसी परिस्थिति चल रही है चलती रहेगी, लेकिन आज के दिन आगे के प्रति आप काफ़ी संवेदनशील होकर कोई महत्वपूर्ण निर्णय ले सकते हैं या किसी चीज़ पे काम कर सकते हैं। आज के दिन आपके द्वारा लिया गया निर्णय आपकी सिचुएशंस को और पॉजिटिव करके जाएगा। मन को शांत रखिए, विचारधाराओं को प्रबल रखिए, कॉन्फिडेंस में इजाफा रखिए। जिस तरह से चल रहे हैं चलते रहिए, आपको सब तरह से पॉजिटिविटी देखने को मिलेगी। पारिवारिक स्थिरता बनी रहेगी। माता पिता के स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सा संवेदनशील बने रहने की ज़रूरत है, सतर्क रहें, क्योंकि ओल्ड एज का अगर इशू है तो कुछ ना कुछ छोटी मोटी दिक्कत रह सकती है जो आपके डेली शेड्यूल को या आपके कार्य क्षेत्र में थोड़ा सा टाइमिंग का इम्पैक्ट डाल सकती है। बात करते हैं मीन राशि वालों के लिए। परिस्थितियां में कोई इजाफा मीन राशि वालों आज के दिन नहीं होगा। जैसे सिचुएशंस चल रही है चलती रहेंगी। काबिल तारीफ है कि आप यहाँ तक पहुँचे हैं। आगे की तरफ आप प्लान भी कर पाएंगे और अपने लिए कोई महत्वपूर्ण सिचुएशंस भी क्रिएट कर पाएंगे। माता पिता के स्वास्थ्य के प्रति संवेदनशील रहने की आपको भी ज़रूरत है, लेकिन परिवार का कोई वृद्धतम सदस्य आज के दिन आपको बहुमूल्य राय दे सकता है। उस राय को अगर आप लेकर आगे बढ़ेंगे तो देखेंगे कि आपकी परिस्थितियां अनुकूलतम दायरे में आ रही हैं। इसी के साथ आज के दिन खान पान पे भी नियंत्रण रखने की ज़रूरत है। आज के दिन के लिए मुझे आज्ञा दीजिए, मैं कल फिर हाजिर होंगी। नमस्कार।